Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग आज का लेक्चर, जहां पे हम थोड़ा सा समझने वाले हैं, जहां बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज हैं। एक नया सा, नया तो नहीं है, ऑलरेडी इंक्लूडेड है हम लोगों के कोर्स में। जो बच्चे बी ए बी एस सी कर रहे हैं या कोई भी डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं, बैचलर कोर्स कर रहे हैं, तो वहां पर ये जो environmental education and disaster management वाला जो टॉपिक है ऑलरेडी एडेड है, ठीक है ना। तो लेकिन अपना d pharm में क्या हुआ है, नया syllabus ऐड हुआ, कुछ बच्चों को नॉलेज नहीं है इसके बारे में, क्या syllabus है, कितना पढ़ लें, कोई एग्जैक्ट syllabus कहीं से बच्चों को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो वो सारी चीजें आज हम यहाँ पे क्लियर कर देंगे कि क्या पढ़ना है, पेपर लास्ट ईयर कैसा आया है, कैसा आएगा, बच्चे कंफ्यूज हैं, ऑब्जेक्टिव आएगा, थियोरेटिकल आएगा, वो सारी चीजें, ठीक है, इस लेक्चर में आप लोगों की क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग syllabus से, ठीक है। अच्छा, syllabus और जो पेपर यहाँ मैं डिस्कस करूंगा उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, वहां से आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करें हम लोग syllabus से। तो syllabus बेटा इसका देखने में थोड़ा सा बड़ा लगता है, बट syllabus वो ऐसा है कि उसकी नॉलेज आप लोगों को पहले से है, बस एक बारी रीड कर लेना है। अब एक साथ ये syllabus कहाँ मिलेगा, बहुत सारी छोटी-छोटी किताबें अवेलेबल हैं, आप उस पर जा सकते हैं, क्या कहते हैं अलग, जैसे कि अपनी जो शॉपिंग ऐप्स हैं, है ना, अमेजॉन वगैरह, फ्लिपकार्ट वगैरह हैं, ठीक है। अदरवाइज आप चाहें तो कुछ डायरेक्ट जो टॉपिक है उसको आप यूट्यूब या गूगल, यूट्यूब नहीं सॉरी, गूगल पे टाइप करेंगे तो उससे रिलेटेड टॉपिक निकल के आ जाते हैं, आप वहां से भी रीड कर सकते हैं। छोटे छोटे पॉइंट, पांच पांच छह छह पॉइंट सबके बारे में नोट करके लिख सकते हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा डरना नहीं है, syllabus थोड़ा सा बड़ा लग सकता है बट डरना बिल्कुल नहीं है। syllabus ये ऐसा है, आम जिंदगी वाला है, एक बार पढ़ लोगे बस दिमाग में सेट हो गया, दोबारा पढ़ना नहीं पड़ेगा, इस टाइप का syllabus है, ठीक है ना। और syllabus का तरीका क्या रहेगा, हेडिंग को आप लोग गूगल पे डालिए या यूट्यूब पे डालिए, किसी भी टीचर का है, ठीक है, उसका आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अभी प्रेजेंट टाइम तो वहां पर क्या रहेगा, आपको प्रेजेंटली जो जो वहां पर लेक्चर्स अवेलेबल है आपको वहां पे दिख जाएंगे। ओके, तो शुरुआत कर लेते हैं फटाफट हम लोग। Meaning, need and scope of environmental education. सबसे पहली हेडिंग आपकी ये आएगी कि आखिरकार एनवायरमेंट एजुकेशन से मतलब क्या है, क्या मीनिंग है उसका, क्या जरूरत है और क्या स्कोप है। तो यहां पर पहले इंट्रोडक्शन रहेगा करके कि आखिरकार क्या है ये environmental education, क्या ऑब्जेक्टिव है। फिर अगर हम बात करें तो उसके अंदर इस हेडिंग के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ एनवायरमेंट आता है, एनवायरमेंट का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या मीनिंग है, environmental education से क्या मतलब समझते हैं, उसका मीनिंग क्या है, डेफिनेशंस ऑफ environmental education, उसकी क्या डेफिनेशन है, नीड ऑफ नीड ऑफ environmental education क्या है, गोल्स ऑफ environmental education, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो टॉपिक इंपॉर्टेंट मार दूंगा उसको पक्के से पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन ऑफ environmental education, ठीक है, ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्कोप के अंदर बात करें तो स्कोप क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ environmental education, ये अगेन तुम्हारा क्या है, इंपॉर्टेंट है कि ये क्वेश्चंस आने की तुम्हारी संभावना रहेगी, ठीक है। मैं सबको थोड़ा थोड़ा यहाँ पे ब्रीफ करता हुआ चल रहा हूं। Now objective of environmental education at primary and secondary level. यहाँ प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल से क्या मतलब है कि प्राइमरी लेवल पे बच्चों के स्तर पर देखा जाए fourth fifth class seventh eighth class nine tenth तक जो हमको, अ, एनवायरमेंट की एजुकेशन देनी है वो किस टाइप की रहेगी, और सेकेंडरी लेवल हायर लेवल पे आ जाएंगे हम लोग जो है कॉलेज में जा रहे बच्चे उनकी एजुकेशन कैसी रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रहने वाला है, environment as a medium of learning, the guideline and objective of environment education, क्या गाइडलाइंस है और उसके क्या ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। Broad guidelines for environmental education, कुछ एक्ट वगैरह है, लॉ वगैरह है यहाँ पर, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ environmental education, ये क्वेश्चन तुम्हारा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्या ऑब्जेक्टिव है, जनरल जो क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। क्लासिफिकेशन ऑफ environmental education ये अपना हो ही गया। Objective and focus of environmental education at primary and secondary school levels, ठीक है ना। प्राइमरी स्कूल लेवल पे क्या ऑब्जेक्टिव है environmental education का एट प्राइमरी लेवल, ये क्वेश्चन एक जनरली आ सकता है कि आखिर स्कूल लेवल पे बच्चों को क्यों सिखाया जा रहा है एनवायरमेंट के बारे में। तो focus on environmental education at primary school level, तो क्या ऑब्जेक्टिव है environmental education का प्राइमरी लेवल पे, एक ये तुम्हारा टॉपिक यहाँ पे थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नाउ सेकेंडरी स्कूल स्टेज की बात करें, बेटा पढ़ने सारे हैं, एक जो आमतौर पे क्वेश्चन फंस सकता है, इनको इतने ये चीज टॉपिक तो पक्के से पढ़ के चले जाओगे तो एटलीस्ट ये पासिंग मार्क्स तुम्हारे हो जाने चाहिए। सेकेंडरी स्कूल स्टेज की बात करें तो objective of environmental education at secondary level, secondary level पे उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, the focus of environmental education at secondary level, ठीक है। Curriculum for environmental education at school level, school level पे क्या करिकुलम है, करिकुलम मतलब क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या सीखना है। Types of pollution, sources, effect and control of pollution, clear है। अब ये बेटा यहां से कुछ भी आ सकता है, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, ये मान के चलो कि इस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है, कम से कम दो या तीन क्वेश्चन पॉल्यूशन वाले टॉपिक से क्वेश्चन आते आते हैं। तो air pollution, water pollution, soil pollution, radioactive contamination, ठीक है, light pollution, invasive species, radio spectrum pollution, e waste, e waste होता है, ये सारे टॉपिक तुमको कवर करनी है। ये पूरा टॉपिक ही इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन कहां से आ जाएगा नहीं पता। Effect of pollution human health पे क्या है, प्लांट एनिमल के ऊपर क्या है, effect of on environment ecosystem पे क्या है, क्लाइमेटोलॉजिकल इफेक्ट क्या है, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल किस किस तरीके से हम, ये पूरा मैंने बताया ना, पूरा ही इंपॉर्टेंट है। यहां से क्वेश्चन आता जाता है क्योंकि मेन हमको पॉल्यूशन का यही पढ़ना है एनवायरनमेंट में कि क्या होते हैं पॉल्यूशन, क्या इफेक्ट आते हैं और कैसे हम उसको रोक सकते हैं, ठीक है। वेस्ट को कैसे मिनिमाइज करेंगे, अप्लाइंग पॉल्यूशन कंट्रोल टेक्नोलॉजी कौन कौन सी अप्लाई करेंगे, strict environment compliance and enforcement of mechanism, है ना, कौन से कड़े कानून कायदा कानून वगैरह लागू करने हैं वगैरह वगैरह बातें रहेंगी यहाँ पर। फिर एक टॉपिक आता है evolution and development of environmental education की आखिरकार ये environmental education कहां से इवॉल्व हुआ, क्यों डेवलप हुआ, क्यों लाना पड़ गया, ये सारी बातें यहाँ पर होती हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ इसमें रहता है concept of environmental education, evolution of environmental education, इसको एक बार थोड़ा सा पढ़ लोगे, ठीक है। Development of environmental education, now major development in environmental education, जैसे कि स्टॉकहोम डिक्लेरेशन, ये कुछ खास खास चीजें हैं जो घटी हैं पास्ट में हमारे। The international workshop of environmental education 1975 में हुआ था। Inter government conference on environmental education है ना, then world commission on environmental development और United Nations conference on environment and development, जिसको हम अर्थ समिट भी कहते हैं, एजेंडा 21 और यूनेस्को द सोलोनिकी डिक्लेरेशन 1997। ये कुछ बातें हैं जो किस तरह से इवॉल्व हुआ, मतलब ये यहाँ पर ही नहीं है, देखो दुनिया में लोग जो बैठे हुए हैं उन्हें चिंता है, आज हमने अगर पर्यावरण को नहीं बचाया तो आने वाली जो हमारी क्या है जनरेशन है उसको ये अर्थ देखने को नहीं मिलेगी हो सकता है, या फिर वो लोग बहुत कड़े उसमें दिक्कतों में अपना समय बिताएँगे अगर एनवायरनमेंट को आज हमने नहीं बचाया तो। बहुत बड़े लेवल पे काम चल रहा है एनवायरनमेंट को बचाने का, ठीक है, और कड़े कायदे कानून है हर कंट्री के लिए, ठीक है। Development of environmental education in India, ये वाला पॉइंट हो गया अपने लिए इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कर लेंगे, क्लियर है। Now the fifth topic, environmental hazards, causes, effect and remedies, ठीक है। तो क्या है एनवायरमेंटल हैजार्ड्स, क्या होते हैं, types of environmental hazards, causes of environmental hazards, effect of environmental hazards, remedies of environmental hazards. ये टॉपिक अगेन तुम्हारा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पांचवा चैप्टर, यहां से क्वेश्चन आने की संभावना ज्यादा है। सिक्स्थ भी तुम्हारा अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, acid rain, ozone depletion, impact of deforestation and global warming. Again topic important है, यहां से क्वेश्चन तुम्हारे गिरेंगे गिरेंगे। एसिड रेन क्या होती है, क्या इफेक्ट आता है, कैसे रोकेंगे, ओजोन डिप्लीशन कैसे बना, क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है, क्या इंपैक्ट है, कैसे उसे रोक सकते हैं, डिफॉरेस्टेशन है ना, जो जंगलों को काट रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग तो सब जानते हैं, मतलब मैंने कहा ना जनरल टॉपिक है, आप लोगों को इनको आइडिया है। तो यह हेडिंग भी मैंने साथ साथ में दी है। ये इंपैक्ट ऑफ ओजोन डिप्लीशन, सीधी हेडिंग अगर आप गूगल पर डाल देंगे तो आपको उसके रिगार्डिंग में कुछ ना कुछ टॉपिक मिल जाएंगे, आप उसको इजीली पढ़ सकते हैं अगर कहीं से आपको पूरा एक साथ कंटेंट नहीं मिलता है तो। Seventh, population and ecosystem. Ecosystem का कॉन्सेप्ट क्लास नाइन टेन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, वही सारी चीजें हैं। पॉपुलेशन क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पॉपुलेशन, इकोसिस्टम क्या है, component of ecosystem, abiotic, biotic ecosystem, ये भी तुम्हारा अगेन क्या है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जो जनरली आता है एग्जाम में, ठीक है। यानी कि सेवन चैप्टर भी पूरा पढ़ना है। देखो जो टिक मार दिया बोल रहा हूं पूरा पढ़ना है, उसको पूरा पढ़ना है। Biodiversity, conservation of genetic diversity, ठीक है ना। जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या होता है, जीन्स, जीन्स की जो डाइवर्सिटी है, है ना। जैसे कि आ, सबसे अच्छा उदाहरण लूं अगर मैं आम का, सब लोग जानते हैं चौसा आम, दशहरी आम, ठीक है ना, तोता आम, अलग अलग टाइप की वैरायटी ऑफ आम, तो जीन्स की वजह से वैरायटीज हैं सारी। तो जेनेटिक डाइवर्सिटी को मेंटेन रखना है। तो यहाँ पर हमको थोड़ा डिस्कस करेंगे level of biodiversity, genetic diversity क्या है, स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होती है और इकोसिस्टम बायोडाइवर्सिटी क्या है। ये थोड़ा सा टॉपिक अपना क्लास ट्वेल्थ का है। अगर क्लास ट्वेल्थ से जस्ट अभी आ रहे हो तो ये सारे टॉपिक तुमको वहां मिल जाएंगे। Value of diversity, direct use value, indirect use value, ये थोड़ा सा टॉपिक ये नहीं है, लेकिन ये टॉपिक तुम्हारे क्लास ट्वेल्थ के थे, ठीक है ना। तो एक बार इसको रीड कर लोगे, ठीक है। थ्रेट टू बायोडाइवर्सिटी, ये थोड़ा सा टॉपिक हमारा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमको समझना है कि किस तरीके से नुकसान हो रहा है, तो नुकसान वाली चीजों को ज्यादा पढ़ना है, ठीक है ना। इसके अंदर भी हम लोग अगर बात करें, पोचिंग, पोचिंग मतलब होता है शिकार करना, habitat loss, habitat loss important है। हैबिटेट लॉस का मतलब क्या होता है कि हम लोग जंगल के जंगल काट देते हैं तो बेचारे जो जानवर वहां पे रह रहे हैं उनका तो घर बर्बाद हो जाते हैं, तो हैबिटेट लॉस, ठीक है ना। पोचिंग, शिकार करना, एग्जॉटिक स्पीसीज और एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, थ्रेट, बायोडाइवर्सिटी को थ्रेट कौन कौन है, सारे के सारे ही हैं कि शिकार करने से बायोडाइवर्सिटी को नुकसान हो रहा है, हैबिटेट लॉस हो रहा है, एग्जॉटिक स्पीसीज बाहर से कोई प्रजाति आ जाती है, जेनेटिक पॉल्यूशन, जेनेटिक पॉल्यूशन मतलब कोई नई प्रजाति का जीन्स हम लोग लाकर डाल देते हैं, हाइब्रिडाइजेशन एंड जेनेटिक क्लाइमेट, इन सब का बायोडाइवर्सिटी पे क्या इंपैक्ट है ये पढ़ लोगे, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा क्वेश्चन बनता है जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये उसके अंदर के टॉपिक है। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन इन सिटू और एक्स सिटू अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक बेटा क्यों है ये सारे, बहुत ही जनरल टॉपिक है, बहुत ज्यादा जनरल टॉपिक है ये, ठीक है। इन सिटू और एक्स सिटू, इन सिटू होता है जो जहां है वहीं पर ही रहकर उसको, जैसे कि हम लोग क्या बनाए पार्क वगैरह बना देते हैं, जैसे कि एक अपना जिम कॉर्बेट पार्क है, तो जो जानवर जहां है बस उसको हम लोग बाउंडेशन कर देते हैं कि इस एरिया में अब कोई आदमी जाकर के शिकार वगैरह नहीं करेगा, ठीक है। एक्स सिटू क्या होता है, जो जानवर खत्म होने की कगार पे होते हैं हम उसको जंगल से ले आते हैं, क्यों, वहां पे उनका शिकार हो सकता है, दूसरे जानवर उनका शिकार कर सकते हैं, वो मर जाएंगे, तो वहां से हम उनको निकाल लाते हैं और जू वगैरह में उनको पाल पोस के बड़ा करते हैं, उनकी मीटिंग वगैरह कराते हैं और उनकी पॉपुलेशन को इंक्रीज कराते हैं। बातें समझ में आ रही है बेटा? थोड़ा थोड़ा बताता जा रहा हूं मैं फटाफट। Learning to live in harmony with nature, ये थोड़ा सा टॉपिक है जो आ, कि किस तरीके से हम लोग नेचर के साथ कुदरती तालमेल बना के रह सकते हैं, वो सारी बातें होंगी। Disequilibrium, disequilibrium between modern man and nature, disequilibrium हो गया, आदमी रात को जागता है कॉल सेंटर में, दिन में सो रहा है, सुबह की हवा खा नहीं रहा है, दिन भर फ्लैट में पड़ा है, एसी की हवा खा रहा है, कुछ मजबूरियां हैं, कर रहा है इंसान, लेकिन ठीक है, तो उसी के बारे में सारी बातें हैं। इसको बस एक बार पढ़ना है हमको, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा बहुत पढ़ लोगे तो मन से बना के भी लिख सकते हो, उसके अंदर तमाम सारी बातें हैं, ठीक है, जो तुम लोगों को पढ़नी है और समझनी है। तो यहाँ पे कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ, learning to live in harmony with nature, nature के साथ हार्मनी मतलब नेचर के साथ हम लोग किस तरह से रहें, हार्मनी बना के मतलब नेचर का नुकसान नहीं करना है हमको, ठीक है। तो टॉपिक है तमाम इसके अंदर जिसको तुम्हें पढ़ने हैं। नाउ मिसलेनियस एनवायरमेंटल इश्यूज, ये तुम्हारे लिए अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया। Forest and conservation, wild life and its conservation, जिसके अंदर फॉरेस्ट क्या होते हैं, इंपॉर्टेंस क्या है फॉरेस्ट की, कॉज ऑफ फॉरेस्ट डिग्रेडेशन और डिस्ट्रक्शन, फॉरेस्ट को क्यों हम लोग खत्म कर रहे हैं, किस तरह से कंजर्व कर सकते हैं, बचा सकते हैं, वाइल्ड लाइफ की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या कारण है, ड्विंडलिंग वाइल्ड लाइफ मतलब जो वाइल्ड लाइफ हमारी खराब होती चली जा रही है, है ना, शेर वगैरह खत्म होते जा रहे हैं, देख देख रहे हैं हम लोग। वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन कैसे कर सकते हैं, मोड्स ऑफ कंजर्वेशन क्या है, approaches for wild life conservation क्या है। अगेन ये पूरा टॉपिक चैप्टर नंबर टेन तुमको पढ़ना है अच्छे से। तो ये बड़ा जनरल टॉपिक है, देख के लगेगा अरे बड़ा आसान है, अंदर की हेडिंग पढ़ लो छः छः सात सात पाँच पाँच, जिनके बारे में थोड़ा बहुत लिख सको पर्याप्त है। disaster management, अब आ गया अपना येलो टॉपिक है डिजास्टर। हम सबको पता है डिजास्टर क्या होता है, साइक्लोन, तूफान आना, बाढ़ आना, है ना, सूखा पड़ जाना, ये सब डिजास्टर है, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या है, डिजास्टर नेचुरल और मैन मेड, इंसानों द्वारा डिजास्टर क्रिएट किए जा रहे हैं, है ना। अभी जैसे कि देखा था हाल ही में एक कोई पहाड़ था जो पूरा चटक रहा था, उसके ऊपर रहने वाले लोगों के घर भी टूट रहे थे, कुछ ड्रिलिंग वगैरह का चक्कर था, तब जो इंसानों की वजह से होते हैं, ठीक है। कैसे उसे टैकल करेंगे, कैसे डील करेंगे। टाइम्ड एंड अनटाइम्ड डिसाइडर, कुछ तो अपने टाइम से आते हैं, सूखा पड़ रहा है गर्मी में, अलग बात समझ में आ रही है, कुछ अनटाइम है, टाइम बेट पड़ जा रहा है, मतलब अचानक से तूफान आ गया, सुनामी आ गई। Role of teachers in the disaster management, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। टीचर का क्या रोल है। The school and community participate, school और कम्युनिटी जो हमारा समाज है वो किस तरह से पार्टिसिपेट इसमें कर सकता है, ठीक है। तो topic understanding the term disaster, disaster का क्या मतलब है, classification of disaster, strategies to tackle disaster, timed and untimed disaster, disaster management, teacher school, ठीक है ना। ये दो टॉपिक तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जिसको तुम्हें अच्छे से पढ़ना है। Now disaster management and its outcome on education, उसका एजुकेशन पे क्या असर पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे टॉपिक्स हैं जो फेजेस ऑफ disaster management, उसके क्या क्या फेज होते हैं, disaster management and education, disaster management और उसका education, agencies of education for disaster management, कौन कौन सी एजेंसीज हैं, एजेंसी मतलब इंस्टीट्यूट है या तरीके हैं, एजेंसी मतलब होता है जैसे कि कौन कौन से इंस्टीट्यूट, जैसे कि अब तो क्या हमने हर जगह disaster management का कोर्स चालू कर दिया, या disaster management का कुछ खास इंस्टीट्यूट है जो सिखाते हैं किस तरह से मैनेज करना है। Formal, informal, non formal agencies, ठीक है ना। एजेंसी मतलब जो इंस्टीट्यूट जो प्रॉपर disaster management की ट्रेनिंग दे रहे हैं। Active and passive agencies, commercial and non commercial agencies, need to learn about disaster management, outcome of disaster management education, ठीक है ना, इसका क्या फायदा हुआ, क्या आउटकम है, ठीक है ना। तो disaster management के बारे में सारी बातें पढ़नी है। अब लास्ट टॉपिक आता है students and fall out of disaster on their education.
विद्यार्थी और disaster management का उसकी पढ़ाई पे होने वाले नुकसान, ठीक है। How to rebuild the educational programme and role of management in overcoming the disaster to the system of education, किस तरह से disaster management का इफेक्ट ना पड़े एजुकेशन सिस्टम पे, उसके बारे में सारी बातें होने वाली है। स्टूडेंट्स का क्या रोल है, टीचर्स का क्या रोल है, कम्युनिटी का क्या सपोर्ट रहेगा, ठीक है। तो status of disaster management education in India, rebuilding education programme for disaster management, ठीक है ना। Role of school management in overcoming disaster in school, क्या रोल रहेगा। बेटा टॉपिक में रीड कर दे रहा हूँ, इसको डालोगे देखोगे, ठीक है ना। यहाँ पे पूरा डिटेल नहीं कर रहा, केवल syllabus को पढ़ रहा हूं मैं। Role of students in disaster management, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, पढ़ के जाएंगे बेटा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Role of teachers in disaster management, ठीक है, अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक में आता है ये। रोल ऑफ कम्युनिटी, ये तीनों <coughs> रोल पढ़ के जाएंगे, इंपॉर्टेंट रहेगा। तो कहीं ना कहीं बात समझ में आ रही है, बहुत बेसिक टॉपिक है, लेकिन एक बारी बेटा पढ़ना जरूरी है। एक बारी कानों में सुन लोगे या आंखों से देख लोगे कि हाँ इसके अंदर ये पॉइंट है, फिर वो याद बने रहेंगे, मन से लिख के आओगे। पेपर बड़ा सिंपल होता है, आओ देखें पेपर। तुम कहोगे सर पेपर भी तो दिखा दो, हमने कहा लाओ दिखा दें पेपर, ये देखो, ठीक है ना। लास्ट ईयर यूपी में, यूपी d pharm, ठीक है ना, यूपी का है 2022 का, ठीक है ना। कब आया था ये? 2022 में आया हुआ है। तो देखो यहाँ पे देखो कितना सिंपल सा है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन कैसे आएंगे, बात को समझो। पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन होंगे, पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन होंगे, पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन होंगे, पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन होंगे। तो मतलब सारे के सारे क्वेश्चन जो है एक दो तीन चार और पांच, तो दस क्वेश्चन आने वाले हैं। Ten question into five marks और हो गया हमारा क्या, फिफ्टी मार्क्स, ठीक है ना। तो टोटल मार्क्स कितना है, मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टी का है, ठीक है, उससे ज्यादा मार्क्स का नहीं है ये। और हर क्वेश्चन में टोटल पांच क्वेश्चन आएंगे, हर किसी में एक दो और तीन, तीन ऑप्शन रहेंगे, तीन क्वेश्चन रहेंगे, दो करने रहेंगे। Attempt any two. Write in brief the basics of ecology, देखो इकोलॉजी के बारे में लिखना है। Explain the concept of green house effect, ठीक है ना, ग्रीन हाउस इफेक्ट किसमें आ जाएगा, हमारा पॉल्यूशन के अंदर आ जाएगा। Write a note on road development and ecology, तो कोई दो, ठीक है ना। अब मान लो तुम लोग मान लो अचानक से नहीं पढ़ के चले, ऐसे चलेगा, तो इकोलॉजी और ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में जानते हो, लिख दो जितना जानते हो, ये नहीं जानते छोड़ दो उसको, ठीक है ना। अब again answer any two, discuss the man made sources of pollution, कितना आसान क्वेश्चन है। Describe the biological characteristics of waste water, waste water के बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब क्या क्या उसके कैरेक्टर होंगे, बदबू मारेगा, गंदगी होगी, क्या क्या करेगा, सारी बातें लिखनी है। How can air pollution be controlled, इससे आसान बेटा पेपर क्या होगा, नहीं भी पढ़ा है ना तब भी पांच पांच नंबर में दो दो नंबर लेके आ जाओगे, ठीक है। अब आगे आते हैं, how does noise pollution affect the children, noise pollution के अफेक्ट पढ़ लोगे तो बेटा यहाँ पे पॉइंट लिखने आसान हो जाएंगे। पांच पांच नंबर के हैं तो पांच पांच दस दस पॉइंट लिख दूंगा ना इसके बारे में, यही इफेक्ट है, बड़ा आसान हो जाता है। Write the source of radioactive pollution, again radioactive pollution सबको पता है, सब जानते हैं, पढ़ते आ रहे हैं, बस पढ़ाना होने की वजह से भूल गए होगे तो क्या पॉइंट लिखने याद नहीं आ रहे होंगे, ठीक है ना, बिल्कुल डरना नहीं है। Discuss the types of air pollution, air pollutant के टाइप्स, अरे हंस दो अब तो, अब तो syllabus मिल गया। <laughs> <laughs> आ जाओ इधर, ठीक है। अब देखो ये आ गया यहां पर, यहां थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, write a note on management of industrial and hazardous waste waste. तो अगर ये थोड़ा पढ़ रखा होगा तो लिखना आसान है, वरना मन से बना के लिखोगे तो लिख सकते हो। ये वाला क्वेश्चन है, briefly write the main characteristics of manufacture storage import of hazardous chemical amendment rules 2000। तो मैंने कहा था कुछ लॉज भी हैं, कुछ एक्ट भी हैं एनवायरमेंट पॉल्यूशन को लेकर के और ये केमिकल्स को लेकर के, जो कि हमारे इसके अंदर हमको पढ़ने हैं और कौन कौन से लॉ वगैरह हैं उसका भी मैं एक लिस्ट बना दूंगा, ठीक है ना। Why is environment management system required, अब देखो वही आ गया, why is environmental management system required, क्यों जरूरत है इसकी भैया, ठीक है ना। तो क्यों जरूरत है, बात समझ में आ रही है, हम लोग प्रकृति को बर्बाद कर रहे हैं, आने वाले टाइम में बड़ी दिक्कतें हो जाएंगी। अब types of disaster management syllabus में था, मैंने मेंशन किया था। Objective of national environment policy, क्या जरूरत है नेशनल एनवायरमेंट पॉलिसी जो लाई गई है, क्या जरूरत है उसकी। अर्ली वार्निंग सिस्टम, ये सब syllabus के अंदर बेटे टॉपिक है अपने, ठीक है ना। तो टॉपिक्स जो हैं बड़े सिंपल से रहेंगे। लास्ट टाइम का पेपर देखो बड़ा सिंपल सा आया, तो ऐसा पेपर नहीं है कि कर ना पाओ, लेकिन आप पढ़ के जाओगे, पॉइंट्स दिमाग में होंगे तो काफी आसान रहेगा। क्लियर है? अच्छा, जो बच्चे हिंदी में करना चाहते हैं उनके लिए पेपर हिंदी में भी है, बिल्कुल परेशान ना हो, ठीक है ना। ये उनके लिए पेपर हिंदी में भी आता है। तो जो बच्चे हिंदी में देना चाहते हैं, हिंदी में पढ़ते आ रहे हैं, तो उनके लिए पेपर ये हिंदी में भी आएगा, तो बिल्कुल परेशान ना हो, ठीक है। अब हिंदी थोड़ा सा मेरे को प्रॉब्लम है तो <laughs> मैं पढ़ूंगा नहीं, गलतियां ज़्यादा होंगी, ठीक है। तो <laughs> ओके, और ये अपना शानदार मस्त बढ़िया सा प्यारा सा एप्लीकेशन mind nurture, ठीक है, जिसका आप लोगों को बहुत, आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है, ठीक है, इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया आप लोगों का। तो इस syllabus का और इसका मैं पेपर का लिंक इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है या कुछ पूछना है इसके बारे में, किसी के बारे में पूछना है, d pharma का सारा syllabus, ठीक है ना, अपने इस एप्लीकेशन में मौजूद है। ये अपना एप्लीकेशन है, ठीक है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो हमेशा बोलता आया हूं मैं, बेटा पढ़ाई करनी है, पढ़ना है और रिवाइज करना है, सारी चीज़ें आसान होंगी। और कुछ बच्चे कुछ चीज़ के लिए परेशान होते हैं, उसके ऊपर भी मैं कुछ चीज़ें डिस्कस करूंगा, लेकिन वो बाद में एक लेक्चर लेके आऊंगा, थोड़ा सा मोटिवेशन टाइप का रहेगा, ठीक है ना। तब तक के लिए फिलहाल पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.